Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। Daily current affairs में आज हम 17 और 18 जनवरी 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, 17 जनवरी को हमारी क्लास किसी भी कारण से नहीं हो पाई थी, तो जो क्वेश्चन थे वो हमने इस क्लास में इंक्लूड किए हुए हैं। दोस्तों, इस लेक्चर के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और इसका हम रिवीजन भी करेंगे, तो आप रिवीजन जरूर करिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी दबा लें जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। दोस्तों, हमारे जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं उन पर भी आप हमसे जुड़ जाइएगा, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए दोस्तों, सबसे पहले कल के current affairs को रिवाइज करते हैं, फिर इसके बाद आज के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। कल के यानी 16 जनवरी के क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं। भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, ये हर साल 15 जनवरी को मनाया जाता है। याद रखिएगा, इस बार जो भारतीय सेना दिवस की परेड हुई थी ये हर साल दिल्ली में हुआ करती थी, लेकिन 2023 में पहली बार इसका आयोजन बेंगलुरु में किया गया है। हाल ही में मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीता है? तो आर बॉनी गैब्रियल ने जीता है। ये किस देश की हैं? तो याद रखिएगा, ये अमेरिका की हैं। और दोस्तों, एक पॉइंट और याद रखना है कि भारत की तरफ से मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में कौन शामिल हुआ था? तो उनका नाम था दिविता राय, ठीक है, लेकिन वो टॉप फाइव में भी नहीं पहुंच सकी थी। हाल ही में कॉप 28 के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दोस्तों, वो बने हैं डॉक्टर सुल्तान अहमद अल जाबेर। कौन बने हैं? डॉक्टर सुल्तान अहमद अल जाबेर बने हैं। और जो कॉप 28 का आयोजन है ये 2023 में यूएई में किया जाएगा। कहां पर दोस्तों? यूएई में। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका में पहली महिला सिख न्यायाधीश कौन बनी है? तो उनका नाम है मनप्रीत मोनिका सिंह। कौन बनी है दोस्तों? मनप्रीत मोनिका सिंह। हाल ही में किस पौधे को संरक्षित पौधों की सूची में रखा गया है? तो नील कुरिंजी नाम के पौधे को संरक्षित पौधे की सूची में रखा गया है। दोस्तों याद रखिएगा कि ये जो नील कुरिंजी का पौधा है ये भारत के पश्चिमी तट पर पाया जाता है, ठीक है। ये पश्चिमी तट जो है यहाँ पर नील कुरिंजी का पौधा पाया जाता है और यह हर 12 साल में एक बार फूलता है। ऑनलाइन गेमिंग में भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये मेघालय की कैपिटल शिलोंग में स्थापित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आईसीजी जहाज कमला देवी को कहाँ कमीशन किया गया है? तो इसको कोलकाता में कमीशन किया गया है। जेम्स वेब टेलीस्कोप ने पृथ्वी जैसे ग्रह की खोज की है, उसका नाम क्या है? तो एल एच एस सात सौ पचहत्तर बी, ठीक है, इस ग्रह का नाम है। और जेम्स वेब टेलीस्कोप को 2021 में लॉन्च किया गया था और इसने 2022 में दोस्तों काम करना शुरू किया था।
कॉन्स्टेंटाइन द्वितीय किस देश के अंतिम राजा थे जिनका निधन हो गया है? तो दोस्तों वह यूनान के अंतिम राजा थे, उनका हाल ही में निधन हुआ है। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग का स्थापना दिवस कब मनाया गया है? तो यह 12 जनवरी को मनाया गया है। और दोस्तों याद रखिएगा कि राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष कौन है? प्रियांक कानूनगो। चलिए दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन बना है? यानी India's first constitution literate district कौन बना है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा कोल्लम। कौन सा जिला बना है दोस्तों? कोल्लम। और कोल्लम किस राज्य में है? केरल में है। ठीक है, तो केरल का जो कोल्लम जिला है वो पहला संविधान साक्षर जिला बना है। ठीक है दोस्तों, तो केरल के कोल्लम जिले ने संविधान साक्षरता अभियान the citizen के माध्यम से यह उपलब्धि हासिल की है। यानी कोल्लम जिले में the citizen के माध्यम से जो अभियान चलाया जा रहा था संविधान साक्षरता अभियान, उसके कारण यह उपलब्धि हासिल की है। दोस्तों यह संविधान साक्षरता अभियान कोल्लम जिला पंचायत, जिला योजना समिति और केरल स्थानीय प्रशासन संस्थान के द्वारा शुरू किया गया था। इस अभियान का प्रमुख उद्देश्य था जिले के लोगों को संविधान और उनके दैनिक जीवन पर इसके प्रभाव के बारे में शिक्षित करना। ठीक है, तो आपको एक केवल एक पॉइंट याद रखना है कि भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन बना है, तो वो बना है कोल्लम। दोस्तों भारतीय संविधान की बात आई है तो इससे जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस करते हैं। भारतीय संविधान का पिता किसे कहा जाता है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को कहा जाता है। दोस्तों संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान सभा द्वारा अपनाया गया था। 26 जनवरी 1950 को यह प्रभावी हुआ था। यह लगभग 1,45,000 शब्दों वाला विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान है। इसे तैयार करने में संविधान सभा को करीब 12 साल 11 महीने और 18 दिन का समय लगा था। संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? यानी संविधान सभा की, ठीक है, यहाँ पर सभा हो जाएगा। तो संविधान सभा की जो प्रारूप समिति थी उसके अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और वो आगे चल करके भारत के पहले राष्ट्रपति भी बनते हैं। दोस्तों संविधान लागू होने के समय संविधान में तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद, 8 अनुसूचियां और 22 भाग थे और वर्तमान में 448 अनुच्छेद, 12 अनुसूचियां और 25 भाग हो गए हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी है भारतीय संविधान से रिलेटेड, तो इसको आप नोट कर लीजिएगा। आपके लिए एक इंफॉर्मेशन है कि अगर आप मध्य प्रदेश पटवारी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी, बैंकिंग या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए मॉक टेस्ट हमारे ऐप पर उपलब्ध है। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहां से आप ऐप डाउनलोड करें, फिर इसके बाद ये मॉक टेस्ट आप ज्वाइन कर सकते हैं। याद रखिएगा कि ये जो मॉक टेस्ट है हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम में है और इसमें जो आपको सॉल्यूशन मिलेगा वो डिटेल्स के साथ मिलेगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो वो भी आप पूछ सकते हैं, कोई डाउट पूछ सकते हैं।
दोस्तों अगर आप इस मॉक टेस्ट को ज्वाइन करते हैं और अगर आप मेरा कूपन कोड यूज करते हैं पी एस हंड्रेड तो आपको इस मॉक टेस्ट में छूट मिल जाएगी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। हाल ही में किस देश में आपातकाल की घोषणा की गई है? तो दोस्तों पेरू में आपातकाल की घोषणा की गई है। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का एक देश है पेरू, तो वहां पर अभी इमरजेंसी डिक्लेयर की गई है। और ये जो इमरजेंसी लगाई गई है ये क्यों लगाई गई है? क्योंकि वहां की जो राष्ट्रपति हैं दीना बोलुआर्टे, तो उनके खिलाफ विरोध प्रदर्शन चल रहे हैं। इसके चलते पेरू की जो कैपिटल है लीमा, उसके साथ साथ कस्को, पुणो और केलाओ बंदरगाह पर आपातकाल की स्थिति बनी हुई है और यहां पर आपातकाल की घोषणा कर दी गई है। दोस्तों ये जो आपातकाल लगाया गया है ये 30 दिनों के लिए प्रभावी होगा, ठीक है। और एक पॉइंट ये और याद रखना है कि दोस्तों जो दीना बोलुआर्टे हैं ये पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति हैं, ठीक है। ये कुछ दिन पहले ही बनी थी, हमने current affairs में भी डिस्कस किया था। पेरू की स्थिति हम देख लेते हैं। पेरू जो है वो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है, कैपिटल लीमा है और ये आप इसकी लोकेशन देख सकते हैं। इसके जो पड़ोसी देश हैं वो हैं इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राजील, बोलिविया और चिली, ठीक है। तो ये इसके पड़ोसी देश हैं। और दोस्तों यहीं पर आपको एक और देश दिखाई दे रहा है जिसका नाम है अर्जेंटीना। अर्जेंटीना से आपको कुछ याद आ रहा होगा दोस्तों, फीफा वर्ल्ड कप 2022, तो इसको किसने जीता है? इसको जीता है अर्जेंटीना ने, ठीक है। और ये भी दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का ही एक देश है। तो अर्जेंटीना ने अब तक कितने बार फीफा वर्ल्ड कप का खिताब जीता है? तो 3 बार जीता है, ठीक है दोस्तों। चलिए बात कर लेते हैं कुछ और पॉइंट पेरू के बारे में। तो पेरू की जो कैपिटल है वो लीमा है और सबसे बड़ा शहर भी लीमा है और इसकी जो करेंसी है वो है सोल, ठीक है। और पेरू के राष्ट्रपति राज्य के प्रमुख होते हैं और सरकार दोनों के प्रमुख होते हैं कौन? वहां के राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस 2023 कब मनाया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है दोस्तों, क्योंकि ये मोदी सरकार के द्वारा डिक्लेयर किया गया था, तो ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। तो राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस 2023 कब मनाया गया है? तो यह 16 जनवरी को मनाया गया है। तो जमीनी स्तर पर स्टार्टअप संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस मनाया जाता है। 2022 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 16 जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई थी, ठीक है। और 2022 में पहली बार यह दिवस मनाया गया था और 2023 में यह दूसरी बार दिवस मनाया गया है। और दोस्तों एक पॉइंट और याद रखिएगा कि 10 जनवरी से लेकर के 16 जनवरी तक स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक भी मनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फिल्म के लिए 28वां क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड किस फिल्म ने जीता है? तो दोस्तों इस साल एक मूवी है जिसका नाम है आर आर आर। तो इस मूवी ने बहुत सारे अवार्ड जीते हैं, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण फिल्म हो जाती है, तो इसके बारे में आप जरूर नॉलेज रखिएगा। तो दोस्तों 28वां क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड किसने जीता है? आर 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 मूवी ने। और ये जो क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड है दोस्तों ये कहां पर दिया जाता है? तो ये अमेरिका में दिया जाता है।
तो इसके निर्देशक कौन है, यानी आर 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 मूवी के जो निर्देशक हैं वो हैं एस एस राजामौली। तो राजामौली की फिल्म आर आर ने दो पुरस्कार जीते हैं। नाटू नाटू के लिए सर्वश्रेष्ठ गीत का पुरस्कार जीता है और सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा का पुरस्कार भी जीता है। दोस्तों आर आर को बेस्ट डायरेक्टर, बेस्ट पिक्चर और बेस्ट विजुअल इंपैक्ट के लिए नॉमिनेट किया गया था। इससे पहले आर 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 के जो का जो गाना था नाटू नाटू, उसको सर्वश्रेष्ठ गीत का गोल्डन ग्लोब अवार्ड भी मिला है। गोल्डन ग्लोब अवार्ड भी दोस्तों अमेरिका में ही प्रदान किया जाता है। 15 जनवरी 2023 को लॉस एंजल्स में 28वें वार्षिक क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड का आयोजन किया गया था। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं दोस्तों, आप नोट करिएगा कि जो नाटू नाटू गाना है उसको गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला है और नाटू नाटू गाना भारत का पहला ऐसा गाना है जिसे गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला है। इसके अलावा दोस्तों जो 28वां क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड है सर्वश्रेष्ठ गीत के रूप में, वो भी किसको मिला है? नाटू नाटू को मिला है। अगला क्वेश्चन है, दृष्टिहीनता को नियंत्रित करने के लिए नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो जाता है। तो दोस्तों किस राज्य ने ऐसा सोचा है कि जो दृष्टिहीनता है उसको खत्म किया जाए, उसके लिए एक नीति बनाई जाए? तो दोस्तों ऐसा कार्य हुआ है राजस्थान में। तो अंधेपन की दर को कम करने के लिए राजस्थान की गवर्नमेंट के द्वारा दृष्टिहीनता नियंत्रण नीति को लागू किया है और ऐसा करने वाला वह देश का पहला राज्य बन गया है। इसे राइट टू साइट उद्देश्य के साथ लागू किया गया है। साइट माने होता है दोस्तों अंधापन। यह नीति राज्य में तीन लाख से अधिक दृष्टिबाधित लोगों के लिए जीवन में रोशनी लाने के उद्देश्य से लाई गई है। इस नीति के तहत क्या किया जाएगा कि जो सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज हैं वहां पर केराटोप्लास्टी केंद्रों में नेत्र बैंकों को संचालित करना अनिवार्य होगा, यानी सभी सरकारी मेडिकल कॉलेजों में नेत्र बैंक अवश्य होंगे। ठीक है, तो तो दोस्तों यहाँ पर सरकार के स्तर पर अंधेपन को समाप्त करने के लिए एक नीति लाई गई है। राजस्थान की बात आई है तो कलराज मिश्र यहाँ के गवर्नर हैं और दोस्तों अशोक गहलोत यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। अगला क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने पढ़ो परदेश योजना को बंद करने का फैसला किया है? तो दोस्तों अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने अभी हाल ही में पढ़ो परदेश योजना को बंद करने का फैसला किया है। तो अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने पढ़ो परदेश योजना को बंद कर दिया है। अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने अल्पसंख्यक समुदाय के छात्रों के लिए विदेश में अध्ययन करने के लिए शिक्षा ऋण पर ब्याज सब्सिडी योजना पढ़ो परदेश को हाल ही में बंद कर दिया है। इस योजना के तहत क्या किया जाता था कि जो भी अल्पसंख्यक समुदाय का छात्र होगा और अगर वो विदेश में पढ़ना चाहता है तो उसके लिए जो एजुकेशन लोन दिया जाता था उस पर सरकार सब्सिडी देती थी। ठीक है, तो इस योजना को अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय के द्वारा अभी हाल ही में बंद कर दिया गया है। योजना का मुख्य उद्देश्य अल्पसंख्यक समुदाय के आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के मेधावी छात्रों को ब्याज सब्सिडी देना था। वर्तमान में अल्पसंख्यक कार्य मंत्री कौन है? स्मृति ईरानी है और उन्हें यह अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, वरुण नौसेना अभ्यास भारत और किस देश के बीच शुरू हुआ है? तो दोस्तों वरुण नौसेना अभ्यास जो है ये भारत और फ्रांस के बीच आयोजित होता है। ठीक है, तो इस साल भी इसका 21वां संस्करण शुरू हुआ है और ये 16 जनवरी से शुरू हुआ है। और कहाँ शुरू हुआ है दोस्तों? भारत में शुरू हुआ है और भारत के पश्चिमी समुद्र तट पर यह शुरू हुआ है। दोस्तों दोनों देशों के नौसेनाओं के बीच द्विपक्षीय अभ्यास साल उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू किया गया था और साल 2001 में इसका नाम वरुण दिया गया था। अभ्यास के वर्तमान संस्करण में भारतीय नौसेना के कई युद्धपोत और नौकाएं इसमें भाग ले रही हैं। देखिए दोस्तों, कुछ प्रमुख युद्ध अभ्यास डिस्कस करते हैं जो कि भारत और अन्य देशों के बीच होते हैं, जैसे गरुड़ भारत और फ्रांस के बीच, और वरुण भी भारत और फ्रांस के बीच ही होता है। Hand in hand Bharat China के बीच, इंद्र भारत और रूस के बीच, पैसेज अभ्यास या पासेक्स बोला जाता है इसे, तो ये रूस और भारतीय नौसेना के बीच होता है। शाहीन चीन और पाकिस्तान के बीच में होता है। नौसैनिक अभ्यास पैसेक जो है वो भारत और वियतनाम के बीच में होता है। स्काई रोस भारत और फ्रांस के बीच में होता है। जिमेक्स भारत और फ्रांस, भारत और जापान के बीच में होता है। सैड भारत, जापान और चीन के नौसैनिकों के बीच होता है। दोस्तों सूर्य किरण युद्धाभ्यास किस देश के बीच होता है, यानी कि भारत और किस देश के बीच होता है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है, सूर्य किरण युद्धाभ्यास भारत और किस देश के बीच होता है, ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अगला क्वेश्चन है, भोगली बिहू महोत्सव किस राज्य में शुरू हुआ है? तो दोस्तों जब भी बिहू शब्द आए तो आप असम को टिक करिएगा। ठीक है, तो भोगली बिहू महोत्सव जो है वो असम राज्य में शुरू हुआ है। ठीक है, एक सप्ताह तक चलता है, 15 जनवरी से ये स्टार्ट हुआ है और ये जो एक सप्ताह ये भोगली बिहू त्योहार चलता है, ये दोस्तों माघ महीने में मनाया जाता है, इसी इसलिए इसे माघ बिहू के नाम से जाना जाता है। इस दौरान जो असम के लोग हैं वो गायन करते हैं, यानी गीत गाते हैं, नृत्य करते हैं, दावतें करते हैं और अलाव के द्वारा इस पूरे त्योहार को मनाया जाता है। दोस्तों कुछ प्रमुख महोत्सव और त्योहार डिस्कस करते हैं। सरहुल त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? याद रखना है झारखंड में। गुड़ी पर्व महाराष्ट्र में, बांचुआ महोत्सव या बिहू पर्व असम में, ट्यूलिप फेस्टिवल जम्मू कश्मीर में, गणगौर महोत्सव पुष्कर मेला राजस्थान में लगता है, उत्तरायण और रण महोत्सव गुजरात में, हॉर्नबिल महोत्सव नागालैंड में, पोंगल त्योहार जो है वो तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन है, किस क्रिकेट टीम ने वनडे इतिहास की सबसे बड़ी जीत दर्ज की है? तो ये जीत दर्ज की है भारत ने। भारत ने श्रीलंका को 317 रन से हरा करके और वनडे इतिहास की सबसे बड़ी जीत दर्ज की है। तो दोस्तों अभी हाल ही में भारत और श्रीलंका के बीच जो तीन वनडे मैचों की श्रृंखला हुई थी उसमें भारत ने श्रीलंका को हराया है और ये सबसे बड़ी जीत दर्ज की है भारत ने। भारत ने श्रीलंका के सामने तीन सौ रन का लक्ष्य रखा था तीसरे वनडे मैच में, और जो श्रीलंका की टीम थी वो 22 ओवर में 73 रन ही बना सकी और ये सबसे लंबा रिकॉर्ड बना है, सबसे बड़ा रिकॉर्ड बना है भारत का जीत का। इससे पहले ये जो रिकॉर्ड था ये न्यूजीलैंड के पास था। न्यूजीलैंड ने 2008 में आयरलैंड को 290 रन से हराया था। चलिए दोस्तों अगला और लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। यूकी भांबरी और साकेत माइनेनी ने हाल ही में कौन सा खिताब जीता है? तो दोस्तों याद एक पॉइंट और रखना है कि जो यूकी भांबरी है और साकेत माइनेनी है ये दोनों टेनिस से रिलेटेड हैं। तो इन्होंने अभी हाल ही में कौन सा खिताब जीता है? तो इन्होंने बैंकॉक ओपन का खिताब जीता है, डबल्स का खिताब जीता है, याद रखना है। और एटीपी चैलेंजर टूर पर उनका यह छठवां खिताब है और वे अगली बार ऑस्ट्रेलियन ओपन सत्र के पहले ग्रैंड स्लैम में प्रतिस्पर्धा करेंगे, जहां उन्हें वाइल्ड कार्ड, कार्ड एंट्री दी गई है। तो दोस्तों आपको केवल इतना पॉइंट याद रखना है कि जो यूकी भांबरी हैं और साकेत माइनेनी हैं, इन्होंने बैंकॉक ओपन का अभी हाल ही में खिताब जीता है और ये दोनों टेनिस से रिलेटेड हैं। तो ये थे आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। चलिए इनको एक बार रिवाइज करते हैं, फिर आपसे क्वेश्चन पूछेंगे जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन बना है? कोलम। हाल ही में किस देश में आपातकाल की घोषणा की गई है? पेरू में। राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस 2023 कब मनाया गया है? 16 जनवरी को। सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फिल्म के लिए 28वां क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड किस फिल्म ने जीता है? तो ये जीता है आर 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 ने। दृष्टिहीनता को नियंत्रित करने के लिए नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो वो बना है राजस्थान। अगला क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने पढ़ो परदेश योजना को बंद करने का फैसला लिया है? अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने। वरुण नौसेना अभ्यास भारत और किस देश के बीच शुरू हुआ है? फ्रांस के बीच में। भोगली बिहू महोत्सव किस राज्य में शुरू हुआ है? असम में। अगला क्वेश्चन है, किस क्रिकेट टीम ने वनडे इतिहास की सबसे बड़ी जीत दर्ज की है? भारत ने। यूकी भांबरी और साकेत माइनेनी ने हाल ही में कौन सा खिताब जीता है? बैंकॉक ओपन का खिताब जीता है। तो दोस्तों ये थे आज के महत्वपूर्ण current affairs के क्वेश्चन। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन बना है? तो बुरहानपुर, कोलम, भरतपुर या मंडी। जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। पीडीएफ डाउनलोड करना हो तो एप्लीकेशन पर जाइएगा, आपको वहां पर इसका पीडीएफ मिल जाएगा। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से आप मॉक टेस्ट भी ज्वाइन कर सकते हैं और daily current affairs की पीडीएफ भी आपको वहीं पर मिलेगी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।